जी वेलकम है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। जो एग्ज़ाम O LEVEL के थ्योरी के हुए हैं तेरह से बीस जनवरी में, और इससे पहले भी जो आपके एग्ज़ाम होते थे O LEVEL के, इनकी आंसर की कैसे चेक कर सकते हैं, कहाँ से चेक कर सकते हैं। बहुत से बच्चे पूछते हैं कि सर हमें ये पता करना है कि हमारे थ्योरी में कितने नंबर बने हैं, क्योंकि हमारा प्रैक्टिकल भी होगा तो हमें प्रैक्टिकल में कितने नंबर की रिक्वायरमेंट है, हमारे कितने नंबर प्रैक्टिकल में आ जाएँ कि हम पास हो जाएँ। फिफ्टी परसेंट का ओवरऑल एवरेज होना चाहिए पास होने के लिए। तो देखिए, पहले आपके O LEVEL के एग्ज़ाम ऑफलाइन उस पे होते थे, ओ एम आर सीट पे। अब आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन होते हैं कंप्यूटर पे, लेकिन पहले आपके ऑफलाइन एग्ज़ाम होते थे, ठीक है। तो इनकी आंसर की जो है नेलेट की अगर आप वेबसाइट पर विज़िट करते हैं, चेक करते हैं, तो कहीं पे भी आपको O LEVEL के जो एग्ज़ाम ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों मोड की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे ऑफलाइन मोड की बात करें या ऑनलाइन मोड की बात करें, किसी भी मोड में जो है नेलेट आंसर की जारी नहीं करता है अगर आप नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने ऑनलाइन एग्ज़ाम दिया है कंप्यूटर पे तेरह से बीस जनवरी में थ्योरी का, तो आप इसके आंसर की चेक नहीं कर सकते, आपको पता नहीं चलेगा कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं या कितने नंबर आपके थ्योरी में बने हैं। ये तो आपको तभी पता चल पाएगा जब आपका रिजल्ट आएगा, उसमें आपका साफ-साफ लिखा होगा कि थ्योरी में आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं या कितने नंबर आपके आए हैं। उसमें प्रैक्टिकल के अलग नंबर लिखे हुए होते हैं, थ्योरी के अलग लिखे हुए होते हैं, और टोटल एवरेज भी लिखा हुआ होता है कि कितने परसेंट का आपका ओवरऑल एवरेज बना है। उसी हिसाब से फिर आपको ग्रेड भी दिया जाता है। पचास से कम है अगर आपके, फिफ्टी परसेंट से कम का एवरेज है तो आपको फेल कर दिया जाता है, अदरवाइज़ आपको पास कर दिया जाता है अकॉर्डिंग टू ग्रेड कि आपका ग्रेड क्या है, कौन सा ग्रेड आपका बना है, ठीक है। तो जो बच्चे बार बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर आंसर की कैसे चेक करें, कहाँ से चेक करें, तो इसकी ऑफिशियल आंसर की नहीं आती है, ये मैं आपको बता दूं। यूट्यूब पे बहुत सी वीडियो मिल जाएंगी, हमारी मिल जाएंगी और किसी की मिल जाएंगी आंसर की की, लेकिन जो ऑफिशियल आंसर की है नेलेट की, कौन से ऑप्शन सही है किस क्वेश्चन का, वो आपको पता नहीं चल पाएगा, ना ही आपके नंबर पता आप पता कर पाएंगे कि कितने नंबर आपके आए हैं, ठीक है। और आपको कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर मिल जाएगा। वीडियो को सभी बच्चे शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, लाइक कर दें, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।